दोस्तों, ये जो ट्रिक है, इस ट्रिक का इस्तेमाल करके आप एक बार में बहुत सारे साबूदाने के पापड़ बना सकते हैं। और ये जो साबूदाना के पापड़ हैं बिल्कुल बाजार के जैसे बनते हैं और सबसे अच्छी बात कि मेहनत इनमें बहुत कम लगती है। तो चलिए फटाफट से हम एकदम आसान तरीके से और नई ट्रिक का इस्तेमाल करके साबूदाने के पापड़ को बनाना शुरू करते हैं। साबूदाने के पापड़ बनाने के लिए मैंने 2 cup साबूदाने लिए हैं और ये मीडियम साइज़ के साबूदाने हैं। अगर आपको छोटे साइज़ के भी मिलें तो वो आप ले सकते हैं। और इनको हमें अच्छे से पानी से एक से दो बार धो लेना है इस तरीके से। धोने के बाद अब हमें इसमें लगभग आधा कप पानी डालकर इसी तरीके से एक घंटे के लिए कवर करके इनको हमें रूम टेम्परेचर पे छोड़ देना है। एक घंटा हो गया है। ये देखिए साबूदाना हमारे अच्छे से फूल गए हैं और एक एक हैं और ये फूल चुके हैं काफ़ी अच्छे से। तो चलिए अब हम स्टीमर तैयार कर लेते हैं। एक कढ़ाई में डाला है मैंने एक गिलास पानी और पानी को गर्म होने के लिए रख दिया है। अब हम एक थाली को कर लेंगे घी से अच्छे से ग्रीस। ग्रीस करने से पापड़ इसमें चिपकेंगे नहीं, आसानी से निकल आएंगे। और अब ली है मैंने यहाँ पर ये चूड़ियाँ। जी हाँ, हम बना रहे हैं चूड़ी का इस्तेमाल करके साबूदाने के पापड़। आप कोई भी साइज़ की चूड़ियाँ ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने टोटल ये 8 चूड़ियाँ ली हैं, यानी कि एक बार में 8 पापड़ बनके तैयार होंगे। और अब हमें भीगे हुए साबूदाने में आधा चम्मच नमक डालकर नमक को अच्छे से मिला लेना है। नमक मिलाने के बाद हम चूड़ियों के बीच में थोड़े-थोड़े से साबूदाने रखेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं रखेंगे, थोड़े-थोड़े रखेंगे। तो सारी चूड़ियों में हमें इसी तरीके से साबूदाने को भर लेना है। सारी चूड़ियों में मैंने यहाँ पर साबूदाने भर लिए हैं। अब हम इन चूड़ियों को हटाएंगे। तो दोस्तों बहुत आसानी से ये चूड़ियाँ हट जाती हैं, ये देखिए। और चूड़ी हटाने के बाद भी इनका जो आकार है गोल है और कितने बढ़िया लग रहे हैं ये साबूदाने के पापड़। तो चलिए अब हम इन पापड़ को कर लेते हैं स्टीम। तो पानी तो गर्म पहले से हो चुका है। अब हमें इन प्लेट को रख देना है कढ़ाई के ऊपर और इसको हमें दूसरी प्लेट से ढक देना है। और ढकने के बाद लगभग इनको हमें 5 से 6 मिनट मीडियम फ्लेम पे स्टीम होने के लिए छोड़ देना है। यहाँ पर 6 मिनट हो गए हैं। जो साबूदाने के पापड़ हैं ये पक चुके हैं, यानी स्टीम हो चुके हैं। अब हम कैसे पता करेंगे कि पापड़ स्टीम हुए कि नहीं, तो उसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस देखना है कि ऊपर ये जो साबूदाने हैं इनकी लेयर ट्रांसपेरेंट हुई है कि नहीं। ये देखिए इस तरीके से लेयर यहाँ पर ट्रांसपेरेंट हो चुकी है और साबूदाने अच्छे से चिपक चुके हैं, यानी ये साबूदाने के पापड़ स्टीम हो चुके हैं। तो इन सारे पापड़ को अब हमें रख देना है लगभग 2 दिन अच्छी धूप में सूखने के लिए। 2 दिन बाद पापड़ अच्छे से सूख जाते हैं।
दो दिन हो चुके हैं, पापड़ हमारे सूख चुके हैं, तो चलिए इनको हम तल के देख लेते हैं। ये देखिए, तलने के लिए गरम-गरम तेल में पापड़ को हमें डालना है। ये देखिए दोस्तों, फूल के एकदम डबल हो गए हैं और बहुत ही बढ़िया साबूदाने के पापड़ हो गए हैं बन के तैयार। आप इसका साइज़ देखिए। तो इन पापड़ को आप एक बार ज़रूर बनाएं और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ इस रेसिपी को ज़रूर शेयर करें। सुखी रहिए, स्वस्थ रहिए। मिलेंगे आपके साथ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।